हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे चैनल समृद्धि टेक्निकल में आपका हृदय से स्वागत है। दोस्तों, आज हम हैमर के बारे में चर्चा करेंगे और देखेंगे कुछ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन यदि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे बहुत बढ़िया लिखा हुआ है। क्वेश्चन है, चौकिंग क्या है? मैं आपको ये सारे क्वेश्चन के आंसर बताऊंगा। चौकिंग क्या है, सभी हैमर का भार के बारे में बताना है। बॉल पेन हैमर हो गया, स्ट्रेट पेन, क्रॉस पेन, ये सारे हैमर के वजन और स्लेज हैमर, इसके बारे में बताना है। पंचिंग हैमर और chipping hemmer में क्या अंतर है और इसके भार भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, सारे क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है। हैमर और घन के हैंडल की लंबाई, अर्थात जो हैमर होते हैं उसमें कितना एम एम के हैंडल लगाना है और जो घन होते हैं, क्योंकि घन हैवी काम के लिए होते हैं, तो उसमें भी कितना एम एम के हैंडल लगाना है ये आपको पता होना चाहिए और मैं आपको बताऊंगा। हैमर के हार्डनेस, दोस्तों हैमर का जो स्ट्राइकिंग फेस है वो कितना हार्ड होता है उसका HRC बताना है। ड्राइंग डाउन करने के लिए कौन सा हैमर का प्रयोग किया जाता है और सीमिंग करने के लिए या शीट को मोड़ने के लिए कौन सा हैमर का प्रयोग किया जाता है, रिवेटिंग के लिए कौन सा हैमर का प्रयोग करते हैं और हैमर के हैंडल की जो लकड़ी होती है वो कौन सा लकड़ी। ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चन के आंसर मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि हैमर क्या है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि हैमर एक स्ट्राइकिंग टूल है, अर्थात इसके द्वारा ठोका पीटा कूटा जाता है। इसका प्रयोग चिपिंग के लिए, पंचिंग के लिए, तरह तरह मशीन के पार्ट्स को खोलने के लिए, हैमरिंग के लिए आपने बहुत सारे जगह में इसका यूज देखे होंगे। तो चलिए हम लोग एक हैमर के बनावट के बारे में देख लेते हैं और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि हैमर कौन सा धातु से बनाया जाता है। तो चलिए दोस्तों, इसका बनावट एक बार देख लेते हैं। देखिए ये एक हैमर है जो कि बॉल पेन हैमर बना हुआ है, क्योंकि हैमर का जो वर्गीकरण है उसके पेन के आकार और उसके उसके भार से करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बॉल के जैसे पेन है इसलिए इसे बॉल पेन के नाम से जाना जाता है। ऊपर का हिस्सा को देखिए, ये पेन है, ये नेक है और ये आई होल है। उसके बाद आई होल के बीच में लकड़ी का टेपर बेज लगता है, तो ये बेज हो गया। फिर एक नीचे भी नेक होता है और जो हिस्सा प्लेन होता है सिलेंड्रिकल प्लेन, उसे पोल के नाम से जाना जाता है और नीचे वाला हिस्सा को फेस कहते हैं। इसी प्रकार से ये लकड़ी का एक हैंडल लगा हुआ है इसके अंदर से, और ये नज़दीक जो है, ये जो भाग है ये थोड़ा सा कम मोटाई में होता है, जिसे नेक के नाम से जाना जाता है, और अंत के सिरे जहाँ पकड़ा जाता है उसे ग्रिप के नाम से जाना जाता है। दोस्तों यहाँ ग्रिप से मुझे याद आया कि यहाँ भी एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि हैमर के हैंडल को पीछे के सिरे से कितने छोड़कर पकड़ा जाता है, अर्थात कितना एम एम छोड़कर पकड़ना चाहिए ताकि ज़बरदस्त ग्रिपिंग मिले। ठीक है, तो ये क्वेश्चन और भी ऐड हो गया कि उसके अंत सिरे से कितने एम एम छोड़ना चाहिए।
तो ये आपने देख लिया। अब हम बात करते हैं कि हैमर कौन सा धातु से बना होता है। इसे यदि आप समझ गए तो फिर इसमें एक चीज़ और सुन लीजिए। इसके जो काम करने वाला हिस्सा है वो दो है, एक होता है पेन और दूसरा होता है इसका फेस। दोनों ही हार्ड एंड टेम्पर किया हुआ होता है। ये बहुत कठोर होता है। इसका बीच वाला हिस्सा जिसे चीक या पोस्ट के नाम से जाना जाता है, ये बहुत ही सॉफ्ट होता है। चलिए अब हम देखते हैं हैमर कौन सा मेटल से बना होता है। तो दोस्तों, हैमर एक स्ट्राइकिंग टूल है, इसीलिए इसे ऐसा धातु से बनाया जाता है जो कठोर हो और कठोर के साथ साथ ये भंगुर ना हो। तो दोस्तों, हैमर ड्रॉप फोर्ज स्टील या कास्ट स्टील से बनाया जाता है। यदि ऑप्शन में ड्रॉप फोर्ज स्टील और कास्ट स्टील दोनों हैं, ऐसे कंडीशन में आपको सबसे पहले नंबर पे ड्रॉप फोर्ज स्टील को रखना है और दूसरे नंबर पे आपको कास्ट स्टील। यदि ये दोनों नहीं है तब आप हाई कार्बन स्टील के साथ जा सकते हैं, और हाई कार्बन स्टील भी नहीं है तो आप अंतिम अंतिम नंबर पे जाएंगे टूल स्टील के साथ। तो दोस्तों, यदि ये सब मैंने आपको ऑप्शन के तौर पे बताया, लेकिन यदि आपको एक चुनना है तो आप ड्रॉप फोर्ज स्टील को चुनेंगे। तो चलिए अब हम देखते हैं हैमर के प्रकार। दोस्तों, हैमर उसके काम के अनुसार चार प्रकार से बांटा गया है। नंबर एक हैंड हैमर, नंबर दो स्लैश हैमर, नंबर तीन सॉफ्ट हैमर और चार नंबर पे आता है पावर हैमर। अब हम इसके ऊपर भी चर्चा करेंगे। सबसे पहले देखिए हैंड हैमर। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, हैंड हैमर वह हैमर होता है जिसका प्रयोग आम तौर पर किया जाता है, जिसका प्रयोग पंचिंग के लिए, चिपिंग के लिए या मशीन में जॉब को टाइट करते समय या तरह तरह के ऑपरेशन करते समय किया जाता है। इसमें मुख्यतः तीन प्रकार के हैमर को सम्मिलित किया गया है। सबसे पहला आता है ball pen हैमर, दूसरा आता है क्रॉस पेन हैमर और तीसरा आता है स्ट्रेट पेन हैमर। तो दोस्तों, हैमर की पहचान जो है वो इसका पेन से होता है। यदि हैमर के ऊपरी भाग बॉल के आकार के हो तो उसे ball pen हैमर कहते हैं। दोस्तों, ball pen हैमर का भार पॉइंट वन वन के जी से पॉइंट नाइन वन के जी अर्थात 110 ग्राम से लेकर 910 ग्राम के बीच होता है। इंजीनियरिंग काम में रिवेट के हेड बनाने के लिए इसका बड़ा ही महत्व है, क्योंकि रिवेट का हेड जब बाहर निकल जाती है दो शीटों के ऊपर, तब उसके हेड को फैला के एक राउंड शेप लाने के लिए सबसे पहले गर्म जॉब के ऊपर इसके पेन से मारकर उसे फैलाया जाता है। इस चित्र को एक बार देखिए।
देखिए इसमें दो प्लेट है, नीचे रिविट को सेट करने के बाद नीचे सपोर्ट दे दिए गए जिसे डॉली के नाम से जाना जाता है। फिर ऊपर गर्म जॉब के हेड को फैलाया गया है। तो ये बॉल पेन हैमर का सबसे ज़्यादा प्रयोग रिविटिंग के लिए करते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है इसमें कि रिविट के हेड बनाने के लिए कौन सा हैमर का प्रयोग करते हैं, तो आपको बताना है कि बॉल पेन हैमर। चलिए इसके दूसरे नंबर देखते हैं। जिस हैमर के पेन हैंडल के सीध में हो, स्ट्रेट हो, इस प्रकार से आपको सीधे दिखेंगे तो उसे स्ट्रेट पेन हैमर कहते हैं। इस हैमर का वजन भी इतना ही होता है जितना बॉल पेन हैमर में होता है, अर्थात 110 ग्राम से 910 ग्राम के बीच इसका भार भी होता है। इसका प्रयोग ड्राइंग डाउन ऑपरेशन में किया जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि ड्राइंग डाउन क्या है। दोस्तों ये एक जॉब है। अब इसकी जॉब की लंबाई मान लीजिए 100 एम एम है। इसे मैं चाहता हूँ कि फैलाऊँ, इसकी पूरे मोटाई में थोड़ा कम करके इसकी लंबाई को बढ़ाऊँ, तो मैं इसको स्ट्रेट में इस प्रकार से गर्म जॉब में मारूंगा तो इस ऑपरेशन को ड्राइंग डाउन के नाम से जाना जाएगा और ये करने के लिए स्ट्रेट पेन हैमर का प्रयोग किया जाता है। अब बात करते हैं तीसरा नंबर इसका। तीसरा नंबर है क्रॉस पेन हैमर। जिस हैमर का ऊपर के जो पेन है वो हैंडल के साथ 90 डिग्री में अर्थात क्रॉस में हो, जैसे कि आप इस चित्र को देखिए। इस प्रकार के हैमर का प्रयोग किसी शीट को मोड़कर उसके शीट में सीमिंग करने के लिए या ग्रुप बनाने के लिए इस प्रकार के हैमर का प्रयोग किया जाता है। चित्र को देखकर आप समझ सकते हैं। मान लीजिए ये किसी शीट है, इसको इस प्रकार से मोड़ के 90 डिग्री में करना है, तब आप इसमें लगातार मारेंगे तो उसका जो साइड है वो कॉर्नर कॉर्नर है या साइड है वो 90 डिग्री में मोड़ा जा सकता है या ग्रुप बनाने के लिए भी इसका प्रयोग किया जा सकता है। अब हम बात करते हैं कि हैमर का स्पेसिफिकेशन कैसे किया जाता है। तो दोस्तों हैमर का स्पेसिफिकेशन उसके पेन और उसके भार के अनुसार किया जाता है। अब हम इस claw hammer के बारे में बात करते हैं। claw hammer एक प्रकार के मल्टी यूज हैमर है। इसका प्रयोग मुख्यतः स्टैकिंग के साथ साथ तथा ठोका पेटी के साथ साथ जब लकड़ी में से कील निकालनी हो तो इसका प्रयोग किया जाता है। कील के बारे में आप जानते होंगे। इस चित्र को देखिए, इससे आपको काफ़ी क्लियरिटी मिलेगी। देखिए इसमें किस प्रकार से कील को निकाल रहे हैं।
इसका वजन भी आमतौर पर 110 ग्राम से लेकर 750 ग्राम तक होता है। अब हम देखते हैं स्लेज हैमर या घन। दोस्तों, ये मेरे हाथ में आप देख पा रहे हैं, ये स्लेज हैमर है। स्लेज हैमर कुछ इस प्रकार से होता है और ये आमतौर पर भारी काम के लिए प्रयोग किया जाता है, जैसे कोल माइंस में या किसी कुएँ को खोदने समय या blacksmithy, forging shop, welding shop में इस प्रकार के हैमर का प्रयोग किया जाता है। इसका भार 6 पाउंड से लेकर 20 पाउंड तक होता है। दोस्तों, एक पाउंड में 0.453 केजी अर्थात चार सौ तिरपन ग्राम होता है। आपको जितना पाउंड का हैमर चाहिए आप इसे चार सौ तिरपन ग्राम से मल्टीप्लाई करिए एल बी एस या पाउंड के साथ, तो आप उसको केजी में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो 20 पाउंड तक के आमतौर पर पाया जाता है। आपने इस हैमर का प्रयोग करते हुए देखे होंगे। इस हैमर के हैंडल की लंबाई अधिक होती है और यह 60 सेंटीमीटर से 90 सेंटीमीटर अर्थात 900 एम एम तक के साइज में होता है। अब बात करते हैं कि हैमर के हैंडल की लकड़ी। तो दोस्तों, हैमर के हैंडल में इस प्रकार की लकड़ी होनी चाहिए ताकि वो टूटे नहीं, अर्थात उसमें किसी भी प्रकार के गठान नहीं होना चाहिए, उससे टूटने की संभावना बनी रहती है। इसीलिए ये बिना गांठ वाली लकड़ी अकारिया और हिकरी नाम की लकड़ी का प्रयोग किया जाता है। अब हम बात करेंगे सॉफ्ट हैमर के बारे में। सॉफ्ट हैमर वह हैमर है जिसका प्रयोग एक्यूरेसी वाले जॉब में या किसी पार्ट्स की फिनिशिंग की हुई सतह पर या मशीन पार्ट मशीनिंग की हुई पार्ट को असेंबल करते समय इसका प्रयोग किया जाता है। आमतौर पर इसका रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसका यूज होता है। मान लीजिए किसी हैवी पार्ट में पार्ट को मैचिंग कराना है, तब आपको शीशा या कॉपर के हैमर का प्रयोग करना है। और मान लीजिए आपको किसी वाइंडिंग में हैमरिंग करनी है, तब आपको रबर का हैमर का यूज करना है। इसी प्रकार से जॉब के ऊपर फिनिशिंग की हुई जॉब में आप लेदर हैमर का प्रयोग भी कर सकते हैं, जिसे रॉ हाइट हैमर भी कहते हैं। इस प्रकार से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि लकड़ी के हैमर को किस नाम से जाना जाता है, तो दोस्तों आपको बताना है कि मैलेट के नाम से जाना जाता है। तो इसमें कुछ प्रकार है, चलिए इसके कुछ प्रकार को देख लीजिए। इस फोटो से आपको बहुत क्लियरिटी मिलेगी। कुछ हैमर के हैंडल लोहे के होते हैं और उसके बीच का जो हिस्सा है जिसे हम चिक बोलते हैं वो भी स्टील के बने होते हैं और इसके दोनों जो हिस्से हैं वो बोल्टिंग अर्थात थ्रेडेड वाले होते हैं, जिसे हम खोलकर अलग-अलग मटेरियल का या अलग-अलग पदार्थ, कभी प्लास्टिक कभी रबड़ का भी यूज कर सकते हैं।
चलिए अब हम देखते हैं पावर हैमर। अगला जो है हमारा चार नंबर वो है पावर हैमर। तो दोस्तों पावर हैमर का प्रयोग, जैसे कि आप नाम से ही समझ पा रहे होंगे कि जहां पावर अर्थात बिजली का प्रयोग हो रहा हो। पावर हैमर का प्रयोग मास प्रोडक्शन में किया जाता है। पावर हैमर में बिजली की मोटर लगी होती है और उसमें हाइड्रोलिक के द्वारा या क्रैंक शाफ्ट कनेक्टिंग रॉड के द्वारा उसमें लगातार हैमर को एक मोशन दी जाती है। सिलेंडर के द्वारा, सिलेंडर में ऑयल के प्रेशर के द्वारा पिस्टन को ऊपर नीचे करके उसके साथ हैमर को जोड़कर उसे लगातार कूटा पीटा जाता है, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त एक तरीका है हैमरिंग करने के, क्योंकि इसमें ताकत की एक अनुमान लगाना मुश्किल है, क्योंकि मैन पावर या आदमी लगातार हैमरिंग करने से वो थक जाता है। तो पावर हैमर इस प्रकार से कार्य करता है। इस चित्र को देखकर आप इसे समझने की कोशिश करिए। देखिए किस प्रकार से एक हैमर को ऊपर से नीचे लगातार ड्राफ्टिंग कर रहे हैं, तो इसे देखकर आप इसे अच्छे से समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम देखते हैं हैमर की स्पेसिफाई या स्पेसिफिकेशन कैसे करते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि हैमर का स्पेसिफिकेशन उसके पेन के आकार और उसके भार के आधार पर किया जाता है। जैसे कि यहाँ आप ball pen हैमर देख रहे हैं, ऐसे ही straight pen hammer, cross pen hammer या तरह तरह की हैमर। अब मैं आपके इन सारे क्वेश्चन का आंसर बताने वाला हूँ जो पहले मैं आपको लिखाया था। तो चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक, चोकिंग क्या है। क्वेश्चन नंबर एक को देखिए, चोकिंग क्या है। तो दोस्तों चोकिंग हैमर को पकड़ने की एक प्रक्रिया है। आमतौर पर हैमर को पीछे के हिस्से से 25 एम एम छोड़कर पकड़ा जाता है, अर्थात हैमर के हैंडल को अंतिम सिरे से 25 एम एम छोड़कर पकड़ना चाहिए। लेकिन यदि किसी कारणवश या स्थान की कमी के कारण आप उसको नेक में पकड़ लेते हैं, यहाँ पकड़ लेते हैं, तब इस प्रक्रिया को चोकिंग के नाम से जाना जाता है। फिर से सुन लीजिए, यदि हैमर के हैंडल हेड के नज़दीक या चीक या पोस्ट के नज़दीक पकड़ा जाता है तो इस प्रक्रिया को चोकिंग के नाम से जाना जाता है। आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब हम क्वेश्चन नंबर दो को देखते हैं, सभी हैमर के भार के बारे में, जो कि मैं आपको बता दिया कि आमतौर पर बॉल पेन हैमर का भार 910 ग्राम तक होता है। इसी प्रकार से दो क्वेश्चन और मैं आपको बताता हूँ। पहला नंबर क्वेश्चन ये है, पंचिंग हैमर का भार कितना होता है। तब आपको बताना है कि पंचिंग पंचिंग हैमर का भार 250 ग्राम होता है। और यदि पूछे कि आमतौर पर हैमर का प्रयोग किया जाता है, उसका भार होता है, तब आपको बताना है मीडियम काम का हैमर या आमतौर पर जो हैमर यूज करते हैं वो 500 ग्राम का होता है।
अगला क्वेश्चन इसमें बनता है कि चिपिंग हैमर का भार कितना होना चाहिए। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि चिपिंग ऑपरेशन जो है वो थोड़ा डिफरेंट है। चिपिंग में चीजल के द्वारा धातु को हटाया जाता है, रिमूव किया जाता है, इसलिए इस प्रकार के हैमर का भार 750 ग्राम होना चाहिए। 750 ग्राम, ध्यान रखिएगा 750 ग्राम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है ये, चिपिंग हैमर का भार 750 ग्राम। ओके, अब हम आगे देखते हैं हैमर या घन के हैंडल की लंबाई। तो दोस्तों आमतौर पर हैमर के हैंडल की लंबाई 25 से 32 सेंटीमीटर अर्थात 250 से 320 एम एम होना चाहिए हैमर। हैमर मतलब साधारण हैमर जो बात हम कर रहे हैं, बॉल पेन, स्ट्रेट पेन, ये सभी। लेकिन यदि हम घन की बात करें, ये जो घन है इसकी बात करें तो ये 600 एम एम से 900 एम एम अर्थात 60 सेंटीमीटर से 90 सेंटीमीटर तक होना चाहिए। आगे क्वेश्चन देखिए, हैमर की हार्डनेस अर्थात HRC क्या है। तो दोस्तों हर मेटल का HRC या HRB इस प्रकार से टेस्टिंग मेथड के द्वारा टेस्ट किया जाता है। हैमर जो है वो एक स्ट्राइकिंग टूल है और इसका जो HRC है उनचास से छप्पन HRC होता है। HRC के बारे में आपको पता होगा, यदि नहीं पता तो हमारे चैनल में बहुत अच्छे वीडियो डला हुआ है हार्डनेस टेस्टिंग मेथड के नाम से, आप उस वीडियो को देखिए। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे रहा हूँ, आप उसे देख सकते हैं हार्डनेस टेस्टिंग मेथड को। तो दोस्तों हैमर का HRC जो है वो उनचास से छप्पन HRC होता है। क्वेश्चन नंबर छः को देखिए, ड्राइंग डाउन हेतु हैमर कौन सा है। स्ट्रेट पेन हैमर का प्रयोग ड्राइंग डाउन के लिए किया जाता है, जो कि मैंने आपको समझाया है। क्वेश्चन नंबर सात को देखिए, रिविटिंग हेतु हैमर। रिविटिंग करने के लिए कौन सा हैमर का प्रयोग किया जाता है? बॉल पेन हैमर का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर नौ को देखिए, हैमर के हैंडल हेतु लकड़ी। दोस्तों हैमर के हैंडल में बिना गठान वाले लकड़ी अर्थात हिकरी और अकारिया नाम के पेड़ या वृक्ष के लकड़ी का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों ये था हैमर, इंपॉर्टेंट हैमर और हैमर से रिलेटेड जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है वो। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा और यदि पसंद आया हो तो लाइक के साथ साथ आप शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। फर्स्ट टाइम हो तो ज़रूर करना दोस्तों। और यदि आपको पसंद नहीं आया हो तो आप डिसलाइक के साथ साथ उसका रीज़न लिखिएगा तो मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा। थैंक यू दोस्तों, आप देखते रहिए हमारे चैनल समृद्धि टेक्निकल।